हेलो फ्रेंड्स, मैं टुनटुन कुमार आपके अपने YouTube channel online Gkgs classes से। तो फ्रेंड्स, आज मेरा जो टॉपिक है कि जीवाणु से होने वाले रोग। जीवाणु से होने वाले रोग जो हैं एग्ज़ाम में बहुत प्रकार से पूछे जाते हैं। जैसे कि पूछे जाएंगे कि जीवाणु से होने वाले रोग जो हैं इनमें से कौन से हैं, और इनमें से जो है कोई एक जो दिया रहेगा आपके ऑप्शन में और तीन जो है अदर ऑप्शन दिया रहेगा। और एक अगर अदर प्रकार से भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि इनमें से कोई एक रोग का नाम लेगा, जैसे कि गोनोरिया जो है किससे होने वाला रोग है, तो वैसा भी क्वेश्चन जो है आपसे पूछा जाएगा और जीवाणु विषाणु जो है और अदर सारा ऑप्शन जो है दिया हुआ रहेगा। आप उस क्वेश्चन को जब तक सॉल्व नहीं कर पाएंगे जब तक जो है इनका जो है जीवाणु से होने वाले सभी रोग जो हैं आपको याद नहीं हो पाए। सो गाइज, आज के इस वीडियो में मैं आपको एक गजब का ट्रिक बताने वाला हूं जिससे कि आप जो है जीवाणु से होने वाले रोग को मात्र पाँच मिनट में जो है याद कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले जो है जीवाणु से होने वाले रोग को गोनोरिया है, सिफिलिस है, टाइफाइड है, प्लेग है, डिप्थीरिया है, तपेदिक है, काली खांसी है, टिटनेस है, कुष्ठ रोग है, न्यूमोनिया है, हैज़ा है। तो अब हम लोग चलते हैं अपने ट्रिक की तरफ। देखिए, ट्रिक मेरा क्या है, आप लोगों को मैं अपना ट्रिक दिखाता हूँ। तो देखिए मेरा ट्रिक क्या है। गोसीटा पंडित का टीका न्यू है। गोसीटा पंडित का टीका जो है न्यू है, दिस इज अ ट्रिक. तो इस ट्रिक को हम लोग याद कैसे करेंगे? देखिए, हम लोग जो है दो तीन बार इस ट्रिक को मन में बोलेंगे, गोसीटा पंडित का टीका न्यू है, गोसीटा पंडित का टीका न्यू है, गोसीटा पंडित का टीका न्यू है। अब इसको जो है आप बोलेंगे कि सर इसको बैठाएंगे कैसे? देखिए, गो से गोनोरिया यहाँ पे हो रहा है, फिर जो है सी से सिफिलिस हो रहा है, टा से टाइफाइड हो रहा है, प से प्लेग हो रहा है, डी से डिप्थीरिया हो रहा है, त से तपेदिक, का से काली खांसी, टी से टिटनेस, क से कुष्ठ रोग, न्यू से निमोनिया, है से हैजा। सो गाइस, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप मेरे वीडियो को दूसरे दोस्तों के साथ शेयर कर, करना चाहते हैं तो शेयर कर सकते हैं। Thank you for watching this video.